अलो गूद्मोनिंग इस्टुडेंट्स आं सेंगीता पर्ट्व और इंग्लिश टूचर इस्टुडेंट्स पीएस वीडियो में हमने चेप्टर थर्ड देहरें डाहेर इंड टॉट्टाइस के रिडिंग करी ते और आज की वीडियो में हम इसकी क्वेश्टन आंसर एक्सर अपको राइट केंशान लगाना हैं फ़ाश्ट दा हेयर वाज मीस हैर मीन्स होता करगोष तो करगोष था क्या था करगोष बेरी जेंटल मिस बहुती दयालू था बेरी प्राउट बहुत घमंडी था यह हम्बल यह वीनम्र यह वीनम्र यह आम चैसकते कि वह बहुत नम्र अच्छी सोभाव का था यह न आप दीज तो खरगोष केसा था खरगोष बेरी प्राउडी था है न उसको बहुत घमंड था अपने आपको यह तो यह आपका सेचेंड पे आपको राइट का निशान लगाना है नेक्स्ट को वास लिप्टिंग कोन सो रहा था था दे खच्छुआ सोया था या खरगोष या पेड या इन में से कोई नहीं तो कौन सोया था पेड़ी के नीचे खरगोष सोया था तो इसमें भी आपको सेकेंड वाले पे राइट का निशान लगाना है ओके I can beat you in the race. मैं तुमें race में हरा सकता हूं. In this line I refers to, refers to, इस line में, किसको सुचित किया गया है यह किसको बताय गया है तो इसमें आएगा आपको the tortoise, the hare, the milestone and none of these तो इसमें the tortoise, क्योंकि tortoise नहीं ये बात कही थी कि मैं तुमको race में हरा सकता हूँ इस तरह से आपके MCQs complete हो गए है नेक्स्ट, read the following statements and correct the wrong ones स्टुडेंट यापको कुछ statement दिये गए हैं जिसमें कुछ wrong दिया गया है तो उस wrong को आपको correct करना First, the tortoise did not wake the hare tortoise ने खरगोश को नहीं उठाए था तो ये आपका correct है न Next, the hare is the milestone first जो खरगोश था वो milestone तक पहले पहुचा था तो ये तो wrong गे क्योंकि milestone पहले कौन पहुचा था tortoise तो ये ये ने इसकी जगे आपको tortoise side करना ये आपका correct होगा Next, the tortoise slept under a tree पेड के नीचे कच्छुआ सो रहा था तो ये भी wrong गे क्योंकि पेड के नीचे कौन सो रहा था खरगोश तो ये आपको h-e-r-e hair राइट करना है इस तरह से आपको इसको underline करके सामने h-e-r-e लिखना है Next, the hare won the race कच्छुआ रेस जीत गया था ये भी आपका गलत है क्योंकि sorry the hare won the race खरगोश रेस जीत गया था ये भी आपका रॉंग है क्योंकि खरगोश तो हार गया था और कोन जीता था रेस कच्छुआ जीता था tortoise जीता था तो hair को आपको underline करना है और यहाँ पर सामने आपको tortoise right करना है इस तरह से आपको इसको correct करना है जी कच्छुआ था काफी घमंडी था तो ये भी रॉंग है क्योंकि घमंडी कोन था खरगोश था तो यहाँ पर आपको tortoise को underline करना है और यहाँ सामने हरी hair right करना है इस तरह से आपको exercise complete करना है अब exercise third fill in the blanks यहाँ आपको ब्लेंक दिये गए है उसको आपको complete करना है the tortoise mood on for a long time जी कच्छुआ था वो बहुत देर तक चलता रहा किती देर तक बहुत देर तक चलता रहा तो यहाँ पर आपको long time fill करना है next the hair saw the dead the was already there खरगोश ने पेले से यह वहाँ पर किसको देखा था Miley stone पर उसने tortoise को देखा था तो यहाँ पर आपको क्या fill करना है tortoise next the hair run but the tortoise mood जो hair था वो दोरता था कैसा दोरता था तेस दोरता था ना तो यहाँ पर आपको fast fill करना एफेश की fast और जो कचुआ था वो तो दीने चलता था है ना the stopped in the air tree पेड़ के नीचे कौन रुग गया था तो hair रुग गया था खरवोष रुग गया था है ना तो यहाँ पर आपको hair right करना है next first your work and then पहले आपको अपना work को क्या करना चीए खतम करना चीए फिनिश करना चीए ना यह पूरा करना चीए तो यहाँ पर आपको finish right करना है first finish your work and then rest पहले अपना work पूरा करिए उसके बादा आराम करिए ओके इस तरह से आपको all exercise compete करना है ओके अब हम इसकी question answer word meaning देखेगे first word meaning है ना proud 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 जो होता है घमन करना है ना माइली स्टोन मिल का बत्थर सीली मिन्स करता है मूर्ख है ना जो मूर्ख लोग होते हैं उसको सीली बोल से है असलीप मिन्स सोना वेक अप जागना finish पूरा करना खतम करना beat हराना इस तरह से आपको word meaning complete करना अब हम इसकी question आसे देखेंगे answer the following questions question number one who laughed at whom कौन किस पर हसा था आपने story पढ़ी है आपने पढ़ा था कि जो खरगोश था वो टोटोई इसके उपर हसा था क्योंकि खरगोश टेज दोड़ता था और टोटोई दीरे दीरे चलता था इसलिए भू कचूः के उपर हसा था तो आंसर क्या होगा हमारा the hare loved at tortoise जो खरगोश था वो कचूः के उपर हसा था next who raised with the hare खरगोश के साथ raised किस ने लगाई थी किस ने लगाई थी खरगोश के साथ arson तो आंसर क्या होगा the tortoise rest with the hair कच्छुए ने खर्गोष के साथ देश लगाई थी यह आपका second वाल answer गया where did the hair stop जो खर्गोष ता वो का रुख गया था आंसर गया the hair stopped near a tree जो खर्गोष ता वो फेड के पास रुख गया था next question है what did the tortoise say कच्छुए ने क्या कहा था the answer of the tortoise said to hair कच्छुए ने खर्गोष से कहा you are a good runner but you are a good sleeper too remember first finish your work and then take rest कच्छुए ने खर्गोष से कहा कि तुम एक अच्छे दोडने वाले हो धावक हो ना परन्तु तुम एक अच्छे सोडने वाले भी हो ठीक है क्योंकि वह काफी लंबे समय तक सो गया था वह सोया था तो वह शाम को उठाता है ना इसलिए वह एक अच्छा सोने वाला भी था याद रखो कि पहले अपना काम फिनिश करो उसके बाद रेश्ट करो ओके यह किसने कहा था यह टॉर्ट इस ने कच्छुए सिखाता है ना इस तरह से आपका क्योशन नमबर फूर कंप्लीट हो गया है अब क्योशन नमबर फाइब फूर्ट इस रेश कोन जीता था तड़ टॉर्ट इस बन दर रेश रेश कच्छुए जीता था ना ने क्योशन नमबर फिस फिनिश यूर वर्क एड देन रेश्ट वाइ पेले अपना वर्क कंप्लीट करो उसके बाद आराम करो इसा क्यों क्यों कहा गया है इस स्टोरी में आंसर इस वी डू नोट कंप्लीट अवर वर्क एड रेश्ट अवर वर्क विल रिमें इनकंप्लीट एड वी विल नोट गेट सक्सेस इसा इस स्टोरी में इसलिए कहा गया है क्यों क्योंकि अगर हम पहले अपना work complete नहीं करेंगे और rest करने लगेंगे तो हमारा जो work है हमारा जो काम है बहुत अधूरा रे जाएगा और उसमें हमें सफलता नहीं मिलेगी इसलिए पहले हमेशे ध्यान रखना है पहले अपना work complete करना उसके बाद आपको खेलना है रेश करना है टीवी देखना है जो भी काम करना है उसके बात करना है ओके स्टुडेंट्स आपको यह सारे question answer copy में write करना word meaning भी copy में write करना है और exercise आपको book में fill करना है और whatsapp पे send करना है ओके थैंक्यू